हे my dear Capricorn, कैसे हैं आप सब? आई होप फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे। हम चेक कर रहे हैं July 2024 आप लोगों के लिए कैसा रहने वाला है। यस, सन मून राइजिंग किसी भी वे से अगर आप makar Rashi Capricorn से कनेक्टेड हैं या आपके लव्ड वंस कनेक्टेड हैं तो ये रीडिंग आप उनके लिए खुद के लिए चेक कर सकते हैं, उन्हें सेंड कर सकते हैं। बिगनिंग ही बहुत प्रिटी हुई है, टेन ऑफ कप्स की energies आई है। ऐसा लग रहा है ओवरऑल energies आपकी ऐसी रहेंगी, फैमिली, घर गृहस्थी, हैप्पीनेस, हारमनी। आप खुद तो हैप्पी रहने की कोशिश करोगे ही और रहोगे भी। मीनवाइल विद इट एक्चुअली आप पूरी फैमिली का ख्याल रखोगे, सबके साथ मिलजुल कर कोलैबोरेट करके डिसीजंस लोगे, फैमिली की छोटी-छोटी ज़रूरतों का ख्याल रखोगे। तो इस पूरे मंथ में आप लोग रहने वाले हो family oriented, lovey dovey, emotional type of energies आपकी रहेंगी। करियर को लेकर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स की energies हैं। जितने आप इमोशनल रहोगे, करियर, अ, फैमिली ओरिएंटेड रहोगे, उतने ही आप करियर ओरिएंटेड भी रहोगे। लाइक आपकी ऐसी energies लग रही हैं, जब मैं काम करूं तो मुझे फैमिली का कुछ नहीं सोचना, और जब मैं फैमिली के साथ हूँ तब मेरे को कोई काम की, आई मीन टू से काम के वहाँ के लोग, ऑफिस का स्टाफ, कॉलीग्स, बॉस आपको कॉल ना करें। तो आप फैमिली के टाइम पर फैमिली पर फोकस रहोगे, काम के टाइम पर काम पर फोकस रहोगे। एंड ऐसा भी लग रहा है आपका काम इतना अच्छा चलेगा कि आप चैरिटीज़ भी करने वाले हो। स्पिरिचुअली आप लोग बहुत ज़्यादा अवेकन्ड हो रहे हो। बहुत सारे लोग स्पिरिचुअलिटी में इंटरेस्ट लेंगे, कुछ घर में स्पिरिचुअल लाइक कीर्तन, सत्संग, ठीक है, कोई पाठ आप ऑर्गेनाइज कराएं या किसी मन्नत को पूरा कर कर आप दर्शन करने जाएं, वैसे चांसेस स्ट्रांग रहेंगे। ऑल राइट, ऐसा भी लग रहा है फ्रेंड्स आप में से कुछ लोग हेल्थ को लेकर थोड़ा सा अनईजी रह सकते हैं, लाइक अननेसेसरीली बॉडी एक या कुछ ऐसा लाइफ में चलना हेल्थ के साथ कि जो समझ नहीं आना कि हो क्या रहा है, क्या सॉल्यूशन है इसका, डॉक्टर को दिखाएं, आयुर्वेदिक दिखाएं, एलोपैथिक दिखाएं, थोड़ा सा कंफ्यूजन हेल्थ को लेकर रह सकता है। ठीक है, मेजर कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन किसी की नज़र लगना, कुछ ना कुछ चलते रहना, एक चीज़ ठीक होना दूसरी पकड़ लेना, ऐसे सिनारियोज आप लोग डील कर सकते हैं। ऑल राइट, एंड ऐसा लग रहा है स्टडी को लेकर, करियर को लेकर, ग्रोथ को लेकर, लव एंड रिलेशनशिप को लेकर ये मंथ अच्छा रहेगा। हेल्थ थोड़ी सी स्ट्रगलिंग रह सकती है। विद इट फ्रेंड्स आप में से कई लोगों की वेडिंग हो सकती है, वेडिंग फिक्स हो सकती है, या energies हैं यहाँ पर स्पिरिचुअल रीयूनियन की।
ऑल राइट, अब मैं चेक कर रही हूँ यूनिवर्स की कौन सी ब्लेसिंग्स आप तक आ रही हैं एंड ब्लेसिंग्स बहुत ही प्यारी हैं आद्या काली की। Your life will be full of light and happiness, ठीक है। एंड guidance क्या है आपके लिए? आपको बस पॉजिटिव रहना है, सब लोगों से हैप्पीली डील करना है एंड खुद के इमोशंस को पॉजिटिव रखने की कोशिश करनी है। मिलजुल कर रहो, फैमिली, फ्रेंड्स, सिबलिंग्स जिनके साथ अच्छा लगता है टाइम स्पेंड करो, स्ट्रेस फ्री रहो। All right, may God bless you friends, take care.